Hello friends, what do you know channel में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताने जा रहे हैं कार्तिक पूर्णिमा क्यों मनाते हैं। जानने के लिए वीडियो लास्ट तक देख। कार्तिक पूर्णिमा 2018 इस साल बन रहा है खास समृद्धि योग। इस विधि से करें पूजा, होंगे सभी दोष दूर। मान्यता है कि कार्तिक पूर्णिमा के दिन ही भगवान शिव ने राक्षस त्रिपुरासुर का वध किया था, इसलिए इस तिथि को त्रिपुरी पूर्णिमा भी कहा जाता है। हिंदू धर्म में कार्तिक पूर्णिमा का विशेष महत्व है। इस साल यह तिथि 23 नवंबर को पड़ रही है। इस दिन को काफी पवित्र माना जाता है। इस दिन स्नान और दान का बड़ा महत्व है। इस दिन गंगा में स्नान करने से सभी जन्मों के पापों से मुक्ति मिलती है। क्या है महत्व? मान्यता है कि इस दिन भक्त सभी देवी देवताओं को एक साथ प्रसन्न कर सकते हैं। इस विशेष मौके पर विधि विधान से पूजा अर्चना करना न केवल पवित्र माना जाता है, बल्कि इससे समृद्धि भी आती है। इसके साथ ही इससे सभी कष्ट दूर हो सकते हैं। इस दिन पूजा करने से कुंडली, धन और शनि दोनों के ही दोष दूर हो जाते हैं। क्यों कहते हैं त्रिपुरी पूर्णिमा? मान्यता है कि कार्तिक पूर्णिमा के दिन ही भगवान शिव ने राक्षस त्रिपुरासुर का वध किया था, इसलिए इस तिथि को त्रिपुरी पूर्णिमा भी कहा जाता है। दरअसल मान्यता है कि त्रिपुर ने एक लाख वर्ष तक प्रयाग में भारी तपस्या कर ब्रह्मा जी से मनुष्य और देवताओं के हाथों न मारे जाने का वरदान हासिल किया था। इसके बाद भगवान शिव ने ही उसका वध कर संसार को उससे मुक्ति दिलाई थी। इसे अलावा इस तिथि को गंगा दशहरा के नाम से भी जाना जाता है। इस दिन क्या करें? मान्यता है कि इस दिन इस चावल दान करना बेहद शुभ होता है। दरअसल चावल का संबंध चरण से है, इसलिए कहते हैं कि ये शुभ फल देता है। कार्तिक पूर्णिमा के दिन घर को साफ रखना चाहिए। इसी के साथ ही घर के दरवाजे पर रंगोली बनाना भी बहुत शुभ माना जाता है। इस कार्तिक पूर्णिमा को विशेष समृद्धि योग बन रहा है, इसलिए शिवलिंग पर जल चढ़ाना बहुत शुभ होगा। जल चढ़ाने के बाद 108 बार ओम नमः शिवाय का जाप भी करें। पूजा विधि एक, आप प्रातः काल शीघ्र उठकर सूर्य देव को जल अर्पित करें। जल में चावल और लाल फूल भी डालें। दो, सुबह स्नान के बाद घर के मुख्य द्वार पर अपने हाथों से आम के पत्तों का तोरण बनाकर बांधें। तीन, सरसों का तेल, तिल, काले वस्त्र आदि किसी जरूरतमंद को दान करें। चार, सायंकाल में तुलसी के पास दीपक जलाएं और उनकी परिक्रमा करें। पाँच, इस दिन ब्राह्मण के साथ ही अपनी बहन, बहन के लड़के यानी भांजे, बुआ के बेटे, मामा को भी दान स्वरूप कुछ देना चाहिए।
छह, जब चंद्रोदय हो रहा हो तो उस समय शिवा, संभूति, संतति, प्रीति, अनुसुईया और क्षमा कृतिकाओं का पूजन करने से शिव जी का आशीर्वाद मिलता है। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।